अब दीजिए थोड़ा जगब बने दीए स्टेज पे वरिशनेता कॉंग्रेस पार्टी के वरिशनेता विपक्षि दल के वरिशनेता हमारे प्यारे कार्य करता भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत बहुत स्वागत आप आज यहां बर्फ में खड़े हैं मगर आप में इससे किसी को सर्दी नहीं लग रही है आप बारिश में खड़े हुए कोई भीगा नहीं गर्मी में आपको गर्मी नहीं लगी सर्दी में आपको सर्दी नहीं लग रही है क्योंकि देश की शक्ती आपके साथ है प्रियांका की बात मैं सुन रहा था प्रियांका ने कहा मेरे मैसेज के बारे में प्रियांका ने कहा नॉर्मली होता नहीं है मगर मेरे आँख में आसु आए क्योंकि मैं कन्या कुबारी से चला शुरुआत की और पूरे देश में हम पैदल चले मैं सच बताओं आपको अजीव लगेगा मगर मैं बहुत सालों के लिए हर रोज आच दस किलोमेटर दोड़ता हूँ तो मैंने सोचा था देश कन्या कुमारी से कश्मीर चलने में इतनी मुश्किल नहीं होगी मेरे दिल में था कि असान होगा फिजिकली मेरे लिए यह मुश्किल काम मैंने सोचा था मुश्किल काम नहीं होगा कि शायद कि मैं काफी वर्जिश करता हूं थोड़ा सा अहंकार आ गया जैसे आ जाता है मगर फिर कि बात बदल गई जब मैं चोटा था फुटबॉल केलता था और कॉलिज में जब मैं फुटबॉल केल रहा था एक बार मुझे बहुत जोरों से घुटने में इंजिरी इंजिरी हुई थी मैं उसको भूल गया था घुटने में दर्द नहीं होता था भूल गया था उसको दर्द गायब हो गया था मगर कम्यार उबारी से पांच साथ दिन बार घुटने में प्रॉब्लम आई और जबर्दस प्रॉब्लम आई पूरा अहंकार उतर गया और मैं सोचने लगा क्या मैं ये जो तीन हजार पांच सो किलोमेटर हैं क्या मैं इनको चल पाऊंगा या नहीं तो जो मैंने सोचा था असान काम होगा वो काफी मुश्किल हो गया मगर फिर मैंने किसी ना किसी तरीके से ये काम पूरा कर दिया बहुत कुछ सीखने को मिला बहुत कुछ सीखने को मिला मैं आपको बोलू तो दर्द सहना पड़ा काफी मगर सह लिया रास्ते में एक दिन मुझे दर्द हो रहा था काफी दर्द हो रहा था और मैं सोच रहा था अब 6-7 घंटे और चलने है और उस दिन मुझे लग रहा था कि आज मुश्किल है और एक छोटी सी बच्ची आई दोड़ती हुए आई मेरे पास और मुझे कहती है कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ लिखा है मगर तुम अभी मत पढ़ो इसको बाद में पढ़ना और फिर वो मुझे गले लगके भाग गई पिर मैंने सोचा अब पढ़ता हूँ क्या लिखा है तो उसने लिखा था कि मुझे दिख रहा है कि आपके घुटने में दर्द है क्योंकि आप जब उस पेर पे वजन डालते हो तो आपके चेहरे पे दिखता है कि दर्द है मगर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैं आपके साथ कन्या कुमारी नहीं चल सकती हूँ क्योंकि मेरे माता पिता नहीं चलने दे रहे हैं मगर मैं दिल में आपके साथ आपके साइड में चल रही हूँ क्योंकि मैं जानती हूँ कि आप अपने लिए नहीं चल रहे हो आप मेरे लिए चल रहे हो और आप मेरे भविश्य के लिए चल रहे हो और और उसी सेकंड मैं पता नहीं अजीब सी बात है दूसरी बात मैं चल रहा था, मैं चल रहा था और उस समय, उसी समय वहाँ पे थोड़ी सर्दी बढ़ रही थी, सुबह का समय था, और चार बच्चे आए, पता नहीं कहना चाहिए या नहीं तो कह देता हूँ, छोटे से बच्चे थे, विकारी थे, भीक मांगते थे, और मेरे पास आए, कपड़े नहीं थे, मैंने देखा, शायद मजदूरी भी करते थे, तो थोड़ी मटी थी उन पे, खेर मैं ये चीज़े देखता नहीं हूँ, तो मैं उनके साथ जले लगा, गुटनों पे गया, ऐसे उनको पकड़ा मैंने, क्योंकि मैं उनकी लेवल पे रहना चाहता था, और फिर, नहीं सुनिये, मैं ये बात कहना नहीं चाह रहा था, मगर कह दूँगा, तो उनको ठन लग रही थी, वो काप रहे थे, शायद उनको खाना नहीं मिला था, छोटे बच्चे मजदूरी कर रहे थे, तो मैंने सोचा कि अब, अगर ये स्वेटर नहीं पहनते हैं, अगर ये जैकेट नहीं पहन रहे हैं, तो मुझे भी नहीं पहनना चाहिए, मगर मैं, मैं जिचका क्यों आपको बताना चाहता हूँ, मैं जिचका क्यों आपको बताना चाहता हूँ जब मैंने ये खतम किया मैं चल रहा था तो हमारे साथ एक व्यक्ति थे उन्होंने मुझे मेरे कान में बोला राहुल जी ये बच्चे गंदे हैं इनके पास आपको ऐसे जाना नहीं चाहिए तो मैंने उनसे कहा वो आपसे और मुझे से दोनों से साफ हैं तो देश में कभी-कभी ये विचारधरा दिखाई दे जाती है दूसरी बात आपको बता देता हूँ शायद लोगों को अच्छी ना लगे जब मैं चल रहा था आपने देखा होगा कि बहुत सारी महिलाएं रो रही थी आपने देखा आपको मालूम है क्यों रो रही थी नहीं उसमें से बहुत सारी महिलाएं इमोशनल थी मुझसे मिल कर रो रही थी मगर उसमें बहुत सारी ऐसी भी महिलाएं थी उन्होंने मुझे बोला कि उनके साथ बलतकार हुआ है उनको किसी ने मुलेस्ट किया है उनके किसी रिष्टेदार ने उनको मुलेस्ट किया है और जब मैं उनसे बोलता था बहन मैं पुलीस को बताऊं तो मुझे कहती थी राहुल जी पुलीस को मत बताईए हम चाहते हैं कि आपको ये बात मालम हो मगर पुलीस को मत बताईए हमारा और भी नुकसान हो जाएगा तो ये हमारी देश की सचाई है ऐसी बहुत सारी और में कहनियां आपको बता सकता हूँ तो फिर मैं कश्मीर के ओर आ रहा था और मैं सोच रहा था कि इसी रास्ते पे मैं नीचे से उपर जा रहा हूं मैं सोच रहा था कि इसी रास्ते से सालों पहले मेरे रिष्टेदार नीचे से उपर आए सुरी उपर से नीचे आए कश्मीर से अलाबाद गंगा की ओर गए और मुझे ऐसे लग रहा था ऐसा लग रहा था कि मैं वापस अपने घर जा रहा हूं गर मेरे लिए जब से मैं छोटा था मैं सरकारी घरों में रहा हूं मेरा अपना घर नहीं है तो मेरे लिए मेरे लिए घर जिसको जो स्ट्रक्चर होता है उसको मैंने कभी घर नहीं माना वो मेरे लिए मैं कहीं भी रह लूँ वो एक इमारत होती है वो घर नहीं होता है घर मेरे लिए एक सोच है एक जीने का तरीका है एक सोचने का तरीका है और यहाँ पर जिस चीज़ को आप कश्मीरियत कहते हो उसको मैं अपना घर मानता हूँ अब यह कश्मीरियत अब यह कश्मीरियत है क्या यह जो शिव जी की सोच है एक तरफ और थोड़ी सी गहराई में जाएंगे तो इसको शुन्यता कहा जा सकता है अपने आप पर अपने अहंकार पर अपने विचारों पर आकरमन करना और दूसरी तरफ इसलाम में जिसको शुन्यता यहां कहा जाता है वहां फना कहा जाता है सोच वो ही है इसलाम में फना का मतलब अपने उपर आकरमन अपनी सोच पर आकरमन जो हम अपना किला बना देते हैं कि मैं यह हूँ मेरे पास यह है मेरे पास यह ग्यान है मेरे पास यह घर है उसी किले पर आकरमन करना वो ही है शुन्यता वो ही है फना और इस धर्ती पे यह दो जो विचार धराएं इनका एक बहुत गहरा रिष्टा है और यह सालों से रिष्टा है जिसको हम कश्मीरियत कहते हैं यही सोच बाकी स्टेट्स में भी है गांदी जी वैशनव जन्तों की बात करते थे जिसको हम यहाँ शुन्यता फना कहते हैं उसको गुजरात में वैशनव जन्तों कहा जाता है असाम में शंकर देव जी ने भी यही बात कही करनाटक से हमारे यहाँ जो लोग आए हैं वहाँ बसवा जी ने ये बात कही केरल में नरायन गुरू ने ये बात की महराश्टा ने जोती भाय फूले ने जी ने ये बात की और यहाँ इसको हम कश्मीरियत कहते हैं लोगों को जोड़दा और दूसरों पर आक्रमन नहीं करना अपने आप पर आक्रमन करना अपनी कमी देखना मैंने आपको कहा कि मेरा परिवार कश्मीर से गंगा किया और गया था अलाबाद संगम के बिल्कुल किनारे वहाँ पास में हमारा घर है तो जब यहाँ से वो वहाँ गए उन्होंने कश्मीरियत की जो सोच थी उसको गंगा में डाला था गंगा में ले गए उस सोच को और उत्तर प्रदेश में उस सोच को फैलाया था जिसको उत्तर प्रदेश में गंगा जमुना तैजीब कहा जाता है तो उन्होंने मेरे परिवार ने छोटा सा काम कोई बड़ा काम नहीं किया जो आपने उनको सिखाया जो जम्मु कश्मीर के लोगों ने उनको सिखाया लदाग के लोगों ने सिखाया क्योंकि उसमें बहुत धर्म भी है उनके पास भी वोई सोच शूनियता की सोच उधर भी है वो उसको ले गए और उस स्विचारधारा को सोच को गंगा में उन्होंने रखा तो मैं यह सोच रहा था जब यहां आ रहा था पैदल चल रहा था और मुझे सिक्यूरिटी वालों ने कहा सिक्यूरिटी वालों ने कहा था कि देखिए आप पूरे हिंदुस्तान में चल सकते हो जमू में भी चल सकते हो मगर आखरी जो चार दिन है कश्मीर में आपको गाड़ी से जाना चाहिए वेनु गोपाल जी ने मुझे कहा पहले और जो ओर्गनाइज कर रहे थे उन्होंने कहा तीन चार दिन पहले अड्मिनिस्टेशन ने कहा कि देखिए शायद डराने के लिए कि देखिए अगर आप पैदल चलेंगे तो आपके उपर ग्रिनेट फेका जाएगा तो मैंने सोचा मैंने सोचा कि ऐसे करते है मैं अपने घर वापिस जा रहा हूँ चार दिन पैदल चलूँगा अपने घर के जो लोग हैं उनके बीच में चलूँगा और मैंने सोचा कि जो मुझसे नफरत करते हैं उनको क्यों ना मैं एक मौका दूँ कि मेरी सफीद शर्ट का रंग बदल दें लाल कर दें क्योंकि मैं मेरे परिवार ने मुझे सिखाया है गांधी जी ने मुझे सिखाया है कि अगर जीना है तो डरे बिना जीना है नहीं तो जीना नहीं है तो मैंने मौका दिया मैंने का मैं चार दिन चलूँगा बदल दो टी-शर्ट का रंग लाल कर दो देखी जाएगी मगर जो मैंने सोचा था वोही हुआ जमू कश्मीर के लोगों ने मुझे हैंड रिनेड नहीं दिया अपने दिल खोल कर प्यार दिया गले लगे और मुझे मुझे बहुत खुशी हुई कि उन्हों ने उन सब ने मुझे अपना माना और प्यार से बच्चों ने बुज़ुर्गों ने आंसुओं से मेरा यहां स्वागत किया मैं अब जमू कश्मीर के लोगों से और जो यहां हमारे सेना के लोग काम करते हैं CRPF के लोग काम करते हैं उनको मैं कुछ कहना चाहता हूँ सब को जमू कश्मीर के युवाओं को बच्चों को माताओं को सब को CRPF के BSF के आर्मी के जवानों को उनके परिवारों को उनके बच्चों को मैं कहना चाहता हूँ देखिए मैं हिंसा को समझता हूँ मैंने हिंसा सही है देखी है जो हिंसा नहीं सहता है जिसने हिंसा नहीं देखी है उसे ये बात समझनी आएगी जैसे मोदी जी है अमिच्शा जी है आर एसेस के लोग हैं उन्होंने हिंसा नहीं देखिए दरते हैं नहीं डरते हैं देखिए डरते हैं यहाँ पर हम चार दिन पहदल चले मैं आपको गैरंटी देके कह सकता हूं कि BJP का कोई नेता कोई नेता ऐसे नहीं चल सकता है और आप और इसलिए नहीं क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग उनको चलने नहीं देंगे इसलिए क्योंकि वो डरते हैं खेर मैं मैं अपने जम्मू कश्मीर के लोगों को युवाओं को बज़र्गों को और आर्मी के लोगों को सी आइट पी एफ बीएस एफ लोगों को थोड़ा सा बताना चाहता हूं देखिए मैं जब 14 साल का था स्कूल में था सुबह जोगरिफी की क्लास में था मैं पढ़ रहा था सामने बैठा था और मेरी एक टीचर आई अंदर आई और उसने का राहूल तुम्हें प्रिंसिपल बुला रहा है मैं बदमाश था बहुत बदमाश था जब छोटा था बेहन से पूछ सकते हो क्या क्या करता था मैं अभी भी करता हूं मैंने सोचा प्रिंसिपल बुला रहा है मैंने कुछ गल्ती की होगी अब मार पटेगी वहाँ पे केनिंग होती थी मैंने सोचा था केनिंग होगी मेरी मगर जब मैं चल रहा था जो जिस टीचर ने मुझे बुलाया उसको देख कर मुझे कुछ अजीब सा लगा और जब मैं प्रिंसिपल के ओफिस पहुँचा तो प्रिंसिपल ने कहा राहूल तुमारे घर से फून कॉल है और जब मैंने उसके शब्द सुने मुझे पता लगया कुछ गलत हो गया है मेरे पैर कहां पे और मैंने जैसे फोन अपने कान पे लगाया तो मेरे मा के साथ एक औरत काम करती है वो चिला रही थी राहूल दादी को गोली मार दी दादी को गोली मार दी दादी को गोली मार दी 14 साल का था देखिए ये जो मैं कह रहा हूं ये जो मैं कह रहा हूं ये जो मैं अभी कह रहा हूं ये बात प्रधान मंत्री को नहीं समझाएगी ये बात अमिट शाजी को नहीं समझाएगी ये बात दोवल जी को भी नहीं समझाएगी मगर ये बात कश्मीर के लोगों को समझाएगी ये बात सी आर पी एफ के लोगों को समझ आएगी ये बात आर्मी के लोगों को समझ आएगी उनके परिवानों को समझ आएगी तो मेरे उन्होंने मुझे कहा नाम उंगमू है उसका उसने कहा दादी को गोली लग गई दादी को गोली लग गई और फिर मुझे गाड़ी में वापिस ले गए प्रियंका को मैंने स्कूल से उठाया मैं वापिस गए और फिर मैंने वो जगा देखी जहां मेरी दादी का खून था पापा है माँ है माँ बिलकुल हिल गए थी बोल नहीं पा रहीं थी फिर फिर क्या हुआ तो जब जो हम लोग हैं जिन्होंने हिंसा देखी है ये जो है ना ये इसको हम बिलकुल दूसरी तरीके से देखते हैं ये आप सब के लिए टेलेफोन है ये हमारे लिए सिर्फ टेलेफोन नहीं है उसके बाद छे साथ साल बाद मैं अमेरिका में था और फिर से टेलेफोन आया 21 में टेलेफोन आया जैसे बहुत सारे जैसे जो पुलवामा में पुलवामा में हमारे सेनिक मरे थे उनके घर टेलेफोन आया होगा हजारों कश्मीरी लोगों के घर टेलेफोन आया होगा सेना के परिवारों को टेलेफोन आया होगा वैसा ही टेलेफोन आया पिता के एक दोस्त थे उन्होंने मुझे फोन किया और कहा राहूल बुरी ख़बर है मैंने उनसे कहां मैं जानता हूँ पापा मर गए कहते हाँ मैंने का धन्यवाद फोन रख दिया तो मेरा कहना है मेरा कहना है जो हिंसा करवाता है जैसे मोदी जी है अमिच्छा जी है अजीत डोवल जी है आरेसेस के लोग है वो इस बात को समझ नहीं सकते है वो दर्द को समझ नहीं सकते है हम समझ सकते है पुल्वामा के जो सैनिक थे उनके बच्चों के दिल में क्या हुआ मैं जानता हूँ मेरे दिल में वो ही हुआ है जो यहाँ पे कश्मीर में लोग मरते हैं उनके दिल में क्या होता है जो फोन कॉल आता है क्या लगता है वो मैं समझता हूँ मेरी बहन समझती है तो कल किसी जर्नलिस्ट ने मुझसे पूछा यात्रा का क्या लक्ष है कहा कि यात्रा क्या अचीव करना चाहती है जम्मू कश्मीर में क्या अचीव करना चाहती है उस समय दिमाग में आया मगर मैंने कहा नहीं बोलता हूँ कल भाशन में बूलूँगा यात्रा का लक्ष है कि ये जो फोन कॉल है चाहिए आर्मी के हो चाहिए एस्सी आर पी एफ के हो चाहिए एक कश्मीर के लोगों के हो ये फोन कॉल बंद हो जाए कि ये फोन कॉल किसी बच्चे को किसी मा को किसी बेटे को ना लेना पड़े मेरा लक्ष यह जो फोन कॉल है इनको बंद करने का है अब अब देखिए बीजे पी आरेसेस के लोग आक्रमन किस चीज़ पर कर रहे हैं मुझे गाली देते हैं मैं उनका धन्यवाद करता हूँ क्योंकि मैं जो मैंने आपको शुनियता की बात की शिव की बात की उसको मैं समझता हूँ और मैं दिल से उनका धन्यवाद करता हूँ कि जितना भी वो मेरे उपर प्रेशर डालें जितनी भी गाली लगाएं जो भी वो करें उससे मैं सिर्फ सीखता हूँ अगर जो मैंने आपको बात बोली पहले, चाहे वो कश्मीरियत है, चाहे वो वैशनो जनतो है, चाहे वो शंकर देव जी है, बसवा है, नरायन गुरू है, तिरुवलवर है, जो तमिल नाडू के बड़े पोयट है, फूले जी है, और जो कश्मीरियत है, ये इस विचारधार पर आकरमन कर रहे हैं, और ये जो विचारधाराएं हैं, ये इस देश की नीव है, इस देश की फाउंडेशन है, और आपने जो किया, जो यात्रियों ने किया, हम सब ने किया, इस विचारधारा की रक्षा के लिए किया है, मैंने ये काम अपने ले नहीं किया, मैं ऐसा का अपने लिए कभी करी नहीं सकता हूँ मैंने ये काम मैंने ये काम हमारे कॉंग्रेसी मित्रों को ये अच्छा ना लगे मगर मैंने ये काम कॉंग्रेस पार्टी के लिए भी नहीं किया है मैंने ये काम और हम सब ने ये काम हिंदुस्तान की जनता के ले किया है और और हमारी कोशिश है हमारी कोशिश है कि जो विचारधारा जो विचारधारा इस देश की नीव को तोड़ने की कोशिश कर रही है जो विचारधारा इस देश की नीव जो विचारधारा इस देश की नीव को तोड़नी की कोशिश कर रही है उसके खिलाफ हम खड़े हो मिलकर खड़े हो नफरत से नहीं क्योंकि वो हमारा तरीका नहीं है मोहबत से कड़े हो मैं जानता हूँ कि अगर हम मोहबत से कड़े होंगे पियार से बात रखेंगे तो हमें सफलता मिलेगी और उनकी जो विचारदारा है उनको हम सिरफ उसको हम सिरफ हराएंगे नहीं मगर उस विचारदारा को हम उनके दिलों से निकाल देंगे तो आपने देश की जन्ता ने हमारा समर्थन किया हमारी कोशिश है जो हिंदुस्तान का तरीका है महबत का तरीका है वो हम देश को दिखाएं हम देश को याद दिलाएं कि हिंदुस्तान महबत का देश है इज़त का देश है भाईचारे का देश तो हमने जो कहा था छोटा सा कदम लिया है बड़ा कदम नहीं है नफरत के बाजार में महबत की दुकान कुलने की कोशिश की धन्यवाद जेहन हम रावल गांदी जी को उनके सारे नेशनल ये जो परद्यात्री थे और यहां पर आज के मोके पर जो हमारे मेमान दूसरे पार्टियों से आए थे उनके लीडरान आए थे सीड़ाब्री सी के मेंबरान थे मेंबर पार्लिमेंट चीफ मिनिस्टर पी सी सी प्रेजिन्ट्स और जो भी यहां आज मौजूद थे उन सब को शुक्रिया करते हैं और अभी फंक्शन को समापन करते हैं आज शुक्रिया काई थे पाज्य विधाता, पंचाव सिंद गुजरात भराता, जाविर उत्तर वंगा, पिंद हिमाचल यमुनागंदा, उत्चल जलतितरंदा, तवशुव नामे जागे, तवशुव आशिशमागे, जाहे तव जय दाथा, जन जन मंदन दायत जय哈 ठानक भाक्य विधाता जय है, जय है, जय है झाल झाल